जहन दोस्तोस एंड क्या हाल है दोस्तो आज मेरे पास है बोट की तरफ थे आने वाले बोट प्लस अब दोस्तो बात करों गई इस ने बैंड की तो यह कहीं नहीं बोट रोकर 255 Pro का ही एक तरस्टर सर बनाया गया है, यह उसी को थोड़ा सा रिनेम करके यहांपडेट करके यहां पर दिया गया है, तो आज करने वाले हैं इसी नेक्पेंट के बारे में बात, क्या-काइब फीचर्स आपको इस अंदर में मिलने वाले हैं, क्या-काइब यहां पर वीडियो के स्टार्ट, लेट गेट स्टार्ट, तो कुछ इस तरीकी का बॉक्स में याँ पर देखने के लिए मिलता है, सब तो उपर मेंशन है रोकज 258 प्लस, यहीं पर देखी कुछ के बारे में याँ पर बताया गया है, जिसे बीस्ट मोट, 60 आवर नॉन स्टॉप प्लेबैक, एसे चार्ट टेकनोलोजी मिलती है, वहीं बॉक्स से बैक में भी कुछ फीचर के बारे में बताया गया है, बोट सिगनेचर साउंड, IPX वार्टर रेटिंग, इन सभी चीज़ों की साथ में है C wireless, लिए बोट की ब्रेंड़िंगे सार्ट हों, बात करते हैं और कङने की क्वाल्टिए गाल्टिए, यह बॉप्लीक्त की क् Convene में कापी अच्छी हाहा पर देखने के डेकने के लिए मिल जाएगी, अगे के साइड में जो wire आपको मिलता है, वो flat wire मिलता है, यही पर आपको इसमें कंटोल करने के लिए plus and minus का button मिल जाता है, साथ ही में क्ले plus and minus का button मिल जाता है, और on-off का button भी. यहींपर अगर आप देखेंगे, तो आपको एक Type-C का charging port भी यहाँ पर मिल जाता है, जिससे कि आप इसे charge कर सकते हैं, बात करूँ अगर इसके earbuds की, तो तो metal की earbuds यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं, जो कि magnet के साथ में आते हैं, हाला कि on-off का feature यहाँ से नहीं मिलता है, उसके लिए आपको button का use करना होगा, तो बात करो कर क्वालिटी की, तो quality wise यहाँ पर काफी अच्छी quality देखने के लिए मिलती है, बाकि neckband काफी lightweight यहाँ पर feel होता है, और वहीं अगर बात करो fitting wise की, तो fitting wise है, काफी comfortable तरीके से fit हो जाते हैं, जो इनके साथ में एक्ट्रा कान में support देने के लिए रहते हैं, काफी अच्छे देके से आपकी कानों fit हो जाते हैं, तो काफी अच्छे देके से आप यहाँ पर activities कर सकते हैं, यह definitely आपकी कानों से इतनी easily से नहीं निकलने वाले हैं, वहीं बात करूँ तो यहाँ पर मिलती है IPX7 की certification, हलकी फलकी बाइस में भी आप जाते हैं, तो यह जल्दी खड़ाब नहीं होने वाले हैं, तो दूस्तों बात करोकर connectivity की, तो Google fast pair का support यहाँ पर मिलता है, बाकी यहाँ पर आपको controls के लिए इसमें buttons मिलते हैं, तो इनी buttons से आप सभी चीज़ों को control कर सकते हैं, बाकी इसके controls की list में यहाँ पर लगा दोगा तो आप यहाँ से इन्हें देख सकते हैं, बाकी बात करोकर sound quality की, तो sound quality आपको यहाँ ठीक देखने के लिए मिल जाती है, साथी में beast mode मिलता है, for low latency of gaming, अब दोस्तों जो sound यहाँ पर मिलता है, वो board का signature sound यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, दोस्तों मैं काफी टाइम से बोट के रोपर ट्रिनेटी को यूज कर रहा हूँ जो कि मेरे प्राइमरी डिवाइस से, अब दोस्तों इसके अंदर भी board का signature sound मिलता है, हालकि यहाँ पर एक normal board भी मिलता है, एक signature sound मिलता है, और साथी में एक beast mode मिलता है, मैं बता हूँ अपने preferences तो मैं सिर्फ normal mode भी यूज करता हूँ चुकि मुझे वह mode ज्यादा अच्छा लगता है, अब दोस्तों इनके अंदर board का signature sound by default ही देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर कोई भी normal mode देखने के लिए नहीं मिलता है, अब दोस्तों board का signature sound मुझे इतना ज्यादा पसंद नहीं आता है, उसके पीछे का might be reason यह हो सकता है कि मैं इनको यूज कर रहा हूँ इनके अंदर मुझे normal mode देखने के लिए मिलता है, तो काफी लंबे टाइम से यूज करने के वएसे might be normal mode ही मुझे ज्यादा अच्छा लगता है, बट इनके अंदर normal mode नहीं मिलता है, हाला कि कुछ time use करने के बाद में शायद मुझे इनकी आदत हो जाए, बाकि दोस्तों अगर आप इन neckband को यूज कर रहे हो या फिर आप इस neckband को यूज कर रहे हो तो दोस्तों आप कमेंट में suggestion जरूर बताइएगा कि आपको बोट का signature sound ज्यादा पसंद आता है, या फिर एक normal sound ज्यादा पसंद आता है, बाकि दोस्तों ऐसी कोई ज्यादा इसमें major फरक नहीं आता है, sound को कहीं आपको accept किया जा सकता है, बात करोकर battery backup की दोस्तों यहाँ पर up to 60 hours का backup आपको देखने के लिए मिल जाता है brand की तरफ से claim में, charging technology भी आपर काफी pass देखने के लिए मिल जाती है, जो कि काफी अच्छी बास है, बाकि mic quality यहाँ पर किस चरीकी के मिलने वाली है तो उसका जल्दी से test करके दिखा देता हूं आपको, अभी जो आप sound यहाँ पर सुन रहे है इस clip पर वो इनके mic से record हो रहे है, तो आपको थोड़ा सा idea मिल जाएगा कि किस चरीकी की mic quality यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, तो जैसा कि आपने सुना, mic की quality यहाँ पर clear and crisp voice तुनाई देती है next person को, तो उससा से mic की quality यहाँ पर काफी अच्छी देखने के लिए मिलती है, दोस्तो बात करोकर overall conclusion की तो दोस्तो बोट की तरफ सी यह product हमें जो मिलता है, दोस्तो इसका price हमें देखने के लिए मिलेगा around 1300 से लेकर के 1400 के Apple तक का Amazon और Flipkart पे, दोस्तो उस हिसाफ से यह product काफी सही है, हाला की अभी भी मेरी personal choice हो रहेगी वह रहेगी यह बहुत रोकर ट्रिटी जिनने मैंने की 1300 रुपी पर भाय कर रहा था, Bluetooth version 5.2 है जो कि updated है उसे साथ देखा जाता है तो यह काफी ठीक है, हाला कि sound की quality आप signature sound है जो कि आप थोड़े time यूज करने के बाद में यूज हो सकते हैं, तो उसे साथ से देखा जा रहे है यह product ठीक है, मैं definitely इसे recommend करता हूँ अगर आपने कभी इनको यूज नहीं कर रहा है, तो बाकि दोस्तों आप बताइए आप board का या किस brand का product आप यूज कर रहा है, comment पो उस product का नाम जरूर बताइएगा, आयोग वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, informative लगा होगा, make sure to like, subscribe and share मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केयर, bye bye and see you soon.